आप छोटे थे तब आपने फलों के चित्र और नीचे लिखे नाम, दिनों के नाम जैसा बहुत खूब सीखा है। हम्म।
हाँ।
पाठशाला में ऐसे अलग अलग चित्रों के तथा नाम के फलक लगाए दिखाई पड़ते हैं। इन्हीं फलकों को तख्ता या फिर सारिणी कहते हैं। अभी आप सभी को मैं एक उदाहरण दिखाता हूं, ठीक है। अभी कुछ फलक ऐसे होते हैं जिन पर चौखट आकार के होते हैं और उन चौखट के अंदर कुछ जानकारी लिखी जाती है, ठीक है। ये देखिए, अभी ये भी एक फलक है। यहाँ आड़ी रेशा में सभी अक्षर लिखे हैं और उन्हीं अक्षरों से शुरू होने वाली एकाध वस्तु का तथा फलक नाम वहाँ लिखा होता है। इसे ही तख्ते कहते हैं। अभी इसमें कतार में एक एक अक्षर लिखा है और उस अक्षर के सामने उसी अक्षर से शुरू होने वाले वस्तु का चित्र दिखाया गया है। अभी ये तख्ते आड़ी रेशा में अथवा खड़ी रेशा में पढ़े जाते हैं।
हाँ।
अभी तख्ता होगा तो जानकारी पढ़ना आसान होता है, क्यों मालूम है? एक, तख्ते में कलम तथा चौखट रहती है, उसमें जानकारी एक के नीचे एक दी रहती है तथा एकाध रेशा में दी रहती है। दो, कुछ घटक रंगीन होते हैं। रंगीन हो तो बच्चों का तथा किसी का भी ध्यान उस ओर जल्दी जाता है और अच्छी तरह से ध्यान में भी रहता है। तीन, अभी चौखट में लिखना है तो सिर्फ महत्वपूर्ण मुद्दे दिए रहते हैं। ये मुद्दे भी झट से ध्यान में आते हैं और रहते भी हैं। अभी हाई स्कूल में जाते समय रोज आप बस्ता भरते हो, उसमें कापियां तथा किताबें रखते हो, है ना?
हाँ।
इसे करते समय आप पहले पाठशाला का समय पत्रक देखते हो। कल का दिन कौन सा है इसे याद कीजिए। तो उस दिन के कौन कौन से विषय ये याद करके उसी तरीके से सभी किताबें और कापियां आपके बस्ते में आप रखते हो, है ना? हमारी पाठशाला का समय पत्रक अब मैं आपको दिखाता हूँ। सभी देखते हैं, लेकिन ये आपको पढ़ना आना आवश्यक ही है। देखिए, आड़ी रेशाओं में सभी दिनों के नाम और खड़ी रेशा में विषय। अभी हम समय पत्रक देखेंगे और एक एक चीज जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। गुरुवार को गणित की तासिका कब है बताइए। हम गुरुवार देखते गए और वहां से नीचे जाते गणित दिखाई दिया, तो हमें मालूम पड़ा कि तासिका गुरुवार को एक दो तीन तीसरी तासिका है। परिसर अभ्यास की तासिकाएं कब है? मंगलवार, बुधवार और शुक्रवार।
अभी देखिए, शनिचर के दिन मराठी तासिका के पहले किस विषय की तासिका है? मराठी के पहले गणित। बुधवार के दिन शारीरिक शिक्षा की तासिका 10 से साढ़े दस यानी 10 बजे शुरू होती है। सोमवार के दिन संगणक की तासिका के बाद कौन सी तासिका शुरू होती है? सोमवार के दिन संगणक की तासिका के बाद गणित विषय की तासिका है। ठीक है? अभी ऐसा है कि आलेख भी एक प्रकार का तख्ता ही है। अब यही हम अलग पद्धति से समझ लेंगे। ठीक है? अब यहां से हम बाहर जाएंगे। रास्ते के बाजू में हम सब बैठने वाले हैं और सामने से आने वाली सवारियों की तथा वाहनों की संख्या हम एक से आगे गिनते जाएंगे। ठीक है? सामने से सवारी गई तो संख्या गिननी है और सबसे अंत में वो संख्या कॉपी में लिख के रखनी है। तुम साइकिलों की संख्या नापोगे?
हाँ ठीक है।
मोटर की?
जी हाँ।
स्कूटर?
चलेगा।
बस आप नापोगे?
हाँ ठीक है।
और रिक्शा की?
मैं गिनूँ?
तुम गिनोगे?
हाँ।
इन सारी सवारियों को गिनकर कॉपी में लिखकर रखना है। ठीक है, चलेगा? चलो जाएंगे। सभी जन अपनी अपनी कॉपियां ले लीजिए, अभी हम निकलेंगे। चलिए। सभी ने संख्या लिख ली है, निरीक्षण की टिप्पणी की है। चलो अब हम एक तख्ता तैयार करेंगे। ठीक है, मैं फलक पर तख्ता लिखता हूँ, वाहनों के नाम भी लिखता हूँ, आप सभी को संख्या बोलनी है। ठीक है, साइकिलों की संख्या किसने गिनी है?
मैंने।
कितनी थी?
नौ।
नौ। ठीक है। मोटरों की संख्या किसने गिनी है?
मैंने। उन्नीस।
उन्नीस। ठीक है। स्कूटर कितने थे?
बाईस।
बाईस।
बस
छः।
छ हम्म तथा ऑटो रिक्शा
चौबीस।
चौबीस। हम्म तो देखो, अभी ये एक तख्ता है। इस तख्ते का अब हम वाचन करेंगे और इस कारण पिछले पंद्रह मिनटों में हमने रास्ते के बाजू में ठहर कर जो सवारियों की संख्या गिनी है, वो हमें जल्दी ही समझ में आ जाएगी। ठीक है?
हाँ।
सवारियों के नाम बाएँ बाजू में और संख्या दाएँ बाजू में। साइकिलें नौ, मोटरें उन्नीस, स्कूटर बाईस, बस छः, ऑटो रिक्शा चौबीस। तो हमने अभी सवारियों के नाम और संख्या ये पढ़ा, बराबर? इस क्रिया को वाचन कहते हैं। जब तख्ते में संख्या के अलावा चित्रों का उपयोजन किया जाता है, तब उसे चित्रालेख ऐसा कहते हैं। चित्रालेख यानी चित्रों का आलेख। इसका हम एक उदाहरण देखेंगे, ठीक है? तो हमने ये तख्ता और चित्रालेख निकाला है। अभी इसमें दुकान का प्रकार, उनकी संख्या और चित्रालेख में हमने संख्या निर्देशन के लिए चित्रों का उपयोग किया है। देखिए, खाद्य पदार्थों की पाँच दुकानें हैं, उसके लिए पाँच चित्र। खिलौने की तीन दुकानें, उनके तीन चित्र। कपड़ों की दो दुकानें हैं, उसके लिए दो चित्र। अन्य दुकानों के लिए पाँच दुकान, पाँच चित्र। ये रहा चित्रालेख। लेकिन ये मुझे बताइए कि आपने कौन कौन से समय पत्रक देखे हैं? यानी हम रेलवे तथा बस का समय पत्रक देखते हैं, बराबर? लेकिन ये समझ लेना चाहिए और ये पढ़ना चाहिए। इससे हम बस तथा रेलगाड़ी छूटने का वक्त, पहुँचने का वक्त तथा बीच वाले थंबे तथा रुकने वाली जगह, ये सब ध्यान में आएगा, बराबर है ना?
हाँ।
पाठशाला की इम्तिहान का भी तख्ता किया रहता है, यानी कौन से दिन कौन से विषय की परीक्षा है, कौन सी कक्षा में कौन से शिक्षक जाने वाले हैं, कौन से वक्त घंटी बजानी है, ये सब उस तख्ते में दिया रहता है।
हाँ।
ये तख्ते तथा समय पत्रक ऐसे तैयार किया और उसके अनुसार काम किया तो काम समय पर और अचूक होता है। तो हमारे रोज के जीवन में तख्तों का असाधारण महत्व है। आई बात समझ में? चलो अब आप तख्ता तैयार कर सकते हो। हमने क्या सीखा? चौखट में लिखी जानकारी वाले फलक यानी तख्ते। ये तख्ते ऊपर से नीचे तथा आड़ी रेखा में पढ़े जाते हैं। समय पत्रक ये एक प्रकार का तख्ता ही है। आलेख, लेखाचित्र ये भी एक तख्ता ही है।
जब तख्ते में संख्या के अलावा चित्र निकल जाते हैं, तब उसे चित्रालेख कहते हैं। चित्रालेख यानी चित्रों का आलेख है। समय पत्रक पढ़ सकेंगे तो ही हम उस गाड़ी का टिकट कटवा सकेंगे। गाड़ी के समय के अनुसार गाड़ी छूटने की जगह पर पहुँच सकेंगे। समय पत्रक के कारण और उसी के अनुसार काम किया तो हम काम समय पर और अचूक कर सकते हैं। करके तो देखिए। तो क्या होगा ये लिखिए। एक, दापोली की बस चार बजे छूटने वाली है। राधा ने समय पत्रक नहीं देखा। दापोली जाने वाली बस में बैठने के लिए राधा चार बजे घर से निकली। दो, वजीद ने समय पत्रक देखकर बस्ता भर दिया। तीन, दवाखाने में परिचारक समय पत्रक के अनुसार आए। चार, कचरा गाड़ी समय पर नहीं आई। पाँच, रेलवे का समय पत्रक पाला नहीं गया। प्रश्न दो, आप परीक्षा के अभ्यास तथा पढ़ाई का समय पत्रक बनाइए।